गोरकपूर विशुद्याले के विधी संकाय विभाग में समिधान दिवस के आउसर पर भारत के समिधान की उद्देशी का महत्यवान दर्शन विशेपर आचार पर्तपादित एवं इसमिर्ती में विख्यान का आयोजन किया गया आयोजन के अनुकरम में विधी विभाग में आचार परतपादित इतं मिर्ती विशेश वियाख्यान का आयोजन किया गया इस दौरान कारिकरम में मुकहतिती के रूप में पहुँचे सेंटेंड्यूस कालेज के पूर उपचार ने दीप पर्यरित कर कारिकरम का शुभारम किया इस असर पर मुकासिती डाक्टर वीपी सिंग ने विधी के छात्रों को संबोधित करते हुए चात्र जीवन के अनुभवों को साजा किया और चात्रों को भारती समिधान के मुल्यों को आत्म साथ करने का सुझाओ दिया अपने व्याक्षान में उन्होंने समिधान सबा के गठन उसके द्वारा समिधान निर्मार पर परकाश डाला साथ ही केशवानन्द भारती वात का उद्द्रार देते हुए बताया कि भारती उचितम नियाले ने ये अभिकतित किया है कि समिधान की उद्देशिका भारत के समिधान का अभिन भाग है आगे उन्होंने समिधान की उद्देशिका में वर्डित विभिन लक्षियों नियाय सोतंता संता एवंबंधुत को किर्यानुरित करने में सरकार द्वारा किये गए विभिन उपायों तथा साथ ही साथ उन उपायों की नियायक समिच्छा पर परकाश डाला उन्होंने कहा कि 1989 में LM सिंधिवी जी ने ये प्रस्ताओ रखा कि 26 नमंबर को प्रतिवर्ष विधी दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए तथा ये प्रस्ताओ सब के द्वारा सहश सुईकार किया गया और तब से 26 नमंबर को प्रतिवर्ष विधी दिवस के रूप में मन पंक्ती ही इस देश के चरित को प्रस्तुत करती है तथा आगे उद्देशी का हमें इस समिधान के लक्षियों को बताती है इस असर पर गोरगपुर शिद्दाले के विधी संकाय के अधिक स्थाता प्रोफेसर अहमद नसीम, सहाइक आचार डाक्टर मनिश कुमार राय, प्रोफेसर सतीश चंतिर पाठी सहीत विधी के चात्र एवं चात्र राय उपस्तित रहें अपने विवाद हुए हमेसा ऐसे ही फकड़ में आजाता हूँ अभी मैं असर नसीम सर से पूछ रहा था भाई मुझे तु नहीं उलाली हैं कुछ बोलना पड़ेगा तो मैं आज के परेसर संसामिरान दिवस के पूरे आउसर कि आप जबान दोगों को सभी लोगों को आजेंगे सब को सामिरान का महत्तो क्या है समिधान क्यों जो मैं अब तक समझ पाया हूं कि समिधान इसलिए ताकि हम हमारा एक लक्षए हो और मालक्ष हो, रामराज का लक्ष हो कि हम उस लक्ष को प्राप्त कर सके हैं क्योंकि समिधान हमेशा एक खुट गवर्नेंस की बात करता है खुट गवर्नेंस की पिरिणा देता है चाहे हमारे प्यक्तिकत संबंदों में हो हर संदर्भ में हमें एक आदर्स वरूप राप्त करने की प्रेणा देता है हमारा समिधान और आदर स्वरूभ की प्रेडा जो है वो आदर स्वरूभ क्या है गुट गवर्नेंस क्या है गुट गवर्नेंस रामराज गीता का आध्यार मेरा एकदम सिफर है लेकिन जो कुछ मैं देख पाता हूँ उससे हमें यह लगता है कि एक दो मुद्धों पर हो सकता है किसी को कोई उसमें आपति आए लेकिन जो मैं देख पाता हूँ उसमें हमें जो लगता है कहां रावराजी के ओधाणा बिलाई सुर्वात से ही आधम nih करस्तावना को रिशाइट किये हैं द्वाराएं हैं और पूरा वोज के साथ द्वाराएं हैं हमको उसमें सावरेंड, सोशलिस्ट, सेकुलर, रिपबली ये सभी सब्द मिलते हैं जो समाहित के गए हमारे समिधार में कहीं कहीं हमको मानस मिल जाते हैं चाहे वह कंबन रामायन हो चाहे वह तूल सीदास दितराम सरितमाना सो चाहे वालबी की क्रिद रामायन हो जतने तरह के हम रामायन पढ़ांगे उन्स सब में संप्रवुता हमारी भनी रह है इसे बात की गई है राज अक्षोडर है इसलिया सुमेध यक्य की भी बात की गई है राज संप्रहुता का एक लक्षणा सुमेध यक्य होता है हर यूग में रहा है हर यूग में राज की संप्रहुता को रखने की बात की गई है और राम राज में भी आ रहा है समाजवाद, भार्वनिर पेक्षिता की बाद, पंधनिर पेक्षिता की बाद, और गर्वतंद्र की बाद, यह भी हमें रामराज्य में मिलती है, साथ ही साथ, न्याय, समता, बंदुता, राज की एकता और अखंडता, यह सब हमारे समिधार में किसी निकिसी रूप पे हमें म जब भगवान राम बंक हो जाते हैं द्याय की प्राकास्ता देखें तहते हैं रामराज बैठे त्रेलों का हरसिद वैए गये सबसों का उस पूरे स्टेंजा को अगर हम पढ़ेंगे तो उसमें मिलता है कि कि नहीं किसी इसमें कोई बायर था नहीं किसी में कोई कुछ था सब लोग समान थे सभी लोग एक घाट बाग और मकरी पानी पीते थे समता का इससे बड़ा कोई उदारण नहीं मिल सकता है तो बगवान न्याय देते हैं और कहते क्या है न्याय देते समय करते हैं जब बाली का बद होगा तो बाली ने पूछा कारण को नात महीं मारा मैं बहरी सुक्री महीं प्यारा दगवान कहते हैं क्यानुज बदू भगनी सुतनारी सुन सके कन्या समचारी इन्याय कि इससे में क्या प्रकास्टा हो सकती है